एस्कॉर्ट को आज के दिन हम trade कर रहे हैं। मार्केट जब इतनी ज़्यादा गैप अप और गैप डाउन हो जाती है, लाइक आज मार्केट तीन परसेंट गैप डाउन है और इसके पहले भी मार्केट एक दिन two percent gap up gap down थी, उस वक्त भी हमने trade नहीं किया था। तो जो मार्केट में इस तरह की एक्टिविटी होती है उस वक्त हम मना कर देते हैं कि trade एग्जीक्यूट मत कीजिए, because stop loss जाने के चांसेस और मार्केट साइडवेज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। बट इसके ही उलट जब मार्केट इतनी ज़्यादा मूवमेंट होता है जिसमें गैप अप और गैप डाउन के साथ में, और तब भी आप trade करना चाहते हो कि अपॉर्चुनिटी आपकी मिस ना हो, इस मार्केट में कैसे हम trade करेंगे, किस तरह से अपने रखे हुए स्टॉप लॉस को हम सेव कर सकते हैं और कैसे अपने टारगेट्स को बुक करेंगे, किस तरह से एनालाइज करेंगे, इसके ऊपर आज एक डीपली डिस्कशन करेंगे हम लोग हायर टाइम फ्रेम के ऊपर एंड एक डीप डिस्कशन करेंगे लोअर टाइम फ्रेम के ऊपर। So thanks and welcome to the studio. देखिए, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है, हम लोग अपना स्टॉप लॉस सेव नहीं कर पाते हैं जब मार्केट इतनी ज़्यादा वॉलेटाइल होती है, क्योंकि ऐसा माना जाता है प्राइस में एक अपना क्राइटेरिया होता है कि वो दो परसेंट तीन परसेंट चलेगा और उसके बाद में फिर वो साइडवेज पड़ा रह सकता है। तो मार्केट में ऑलरेडी जब दो तीन परसेंट का गैप डाउन हो गया, उसके बाद में मार्केट में बहुत ज़्यादा चांस होता है कि वो साइडवेज हो जाए। अब हमें ऐसा स्टॉक चाहिए होता है जिसमें कि साइडवेज होने के चांसेस कम हो। लाइक एक स्टॉक अभी हमने अपने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर शेयर किया एंड इस स्टॉक को हमने शेयर किया अपने प्राइवेट ग्रुप में। तो इन दोनों stocks को पिक करने के पीछे के रीजन क्या है कि अभी उम्मीद है कि इसके अंदर मूवमेंट हो सकते हैं। जब हमें ऐसा स्टॉक चाहिए हो कि जिसके अंदर मूवमेंट हो तो हमें कौन-कौन से क्राइटेरिया को देखना पड़ेगा। हमें स्टॉक को कहीं से भी नहीं उठा लेना है, अपनी एक रेंज डिफाइन करनी होती है। मान लीजिए सत्रह सौ साठ रुपए, तो सत्रह सौ साठ रुपए की हमारे पास एक रेंज है। हमें अगर एस्कॉर्ट को trade करना है तो हम सत्रह सौ साठ रुपए से ही trade करेंगे। अब मेरा स्टॉक अप साइड में है, नीचे की दिशा में गिर रहा है, क्या हम यहाँ से इसको शॉर्ट मार देंगे? या अगर प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है तो क्या हम यहाँ से इसके अंदर बाई मार देंगे? ऐसा तो नहीं करेंगे ना। वापस जब प्राइस, एक प्रोफेशनल एटीट्यूड ये होगा कि आपको हमेशा अपने लेवल का और अपनी रेंज का वेट करना होगा। तो ये आपकी एक प्री डिफाइंड लेवल होता है, आपका एक प्री डिफाइंड रेंज होगी सत्रह सौ साठ रुपए। जब प्राइस उस रेंज पर आएगा तब हम इसके अंदर अपनी एक्टिविटी करेंगे। अगर हमें शॉर्ट भी करना है तो प्राइस के ब्रेकआउट के बाद में यहाँ पर अपनी कंफर्मेशंस लेंगे, हम तब काम करेंगे। एंड प्राइस जब अप साइड में जाएगा एंड ऊपर की दिशा में हम देख रहे हैं कि ये एक मान लीजिए कोई हमारी इमेजिनरी रेंज है, प्राइस इस रेंज के ऊपर निकलेगा तब हम यहाँ से बाइंग करेंगे, अदरवाइज हम कुछ नहीं करेंगे, चुपचाप बैठे। ये तो एक बात होगी अपने लेवल्स का वेट करने की। अब वो लेवल्स निकालने कैसे, इसके ऊपर डिस्कशन हम लोग नहीं करेंगे। यहाँ पर एक छोटी सी चीज ये समझने की कोशिश कीजिएगा कि प्राइस में ज्यादा मूवमेंट ना हुआ हो, या फिर ये तो पहला पॉइंट है। सेकंड पॉइंट ये है कि प्राइस मेरा किसी एक इंपॉर्टेंट लेवल या फिर इंपॉर्टेंट जोन पर हो कि जहां पर अगर प्राइस आया तो उसके अंदर कुछ मूव हो सकता है। वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग एंड प्राइस मूवमेंट के अकॉर्डिंग हम ये तय करेंगे कि पर्टिकुलर उस स्टॉक के अंदर हमें आज के दिन बाइंग व्यू रखना है या फिर अपना सेलिंग का व्यू रखना है। अब जैसे एस्कॉर्ट का चार्ट है, एस्कॉर्ट में हमने एक अपना trade एग्जीक्यूट किया हुआ है, यहाँ पर देखिए 400 क्वांटिटीज हमने शॉर्ट की हैं अठारह सौ उनतालीस रुपए बीस पैसे पर। जब आप देखोगे ये इंडस टावर है, इंडस टावर के अंदर देखिए इसको हम देख रहे थे trade करने के लिए क्योंकि काफी दिन से हमारी वॉच लिस्ट में था ये, बट इतना बड़ा गैप डाउन हुआ इसके अंदर लोअर सर्किट लग छोड़ ही दिया फिलहाल ये स्टॉक। एंड दूसरा हमारा एस्कॉर्ट, एस्कॉर्ट में एक रेंज अठारह सौ इकतालीस रुपए की रेंज, इसको जब आप हायर टाइम फ्रेम पर देखोगे तो आप ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी से प्राइस को रीड कीजिए। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी के नीचे ट्वेंटी एट्थ की कैंडल ने क्लोजिंग की एंड क्लोज हो जाने के बाद में अब प्राइस देखिए मेरा कहां पर क्लोज हुआ है, ट्वेंटी एट्थ को प्राइस ने ट्वेंटी फाइव के नीचे क्लोजिंग कर दी एंड अगेन प्राइस ने जो वापस से गैप अप ओपनिंग दे दी और फिर से प्राइस अपने सपोर्ट पर आ गया एंड तीन दिन तक प्राइस मेरा अपनी रेंज के नीचे नहीं आया है, ये प्राइस के ऊपर ही रहा है। और उसके बाद में ट्वेंटी फिफ्थ का हाई ब्रेक हो गया, यहाँ पर देख रहे हैं प्राइस ने अपना हाई ब्रेक किया। इसके बाद में प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दी, अप साइड की तरफ गया और वापस से देखिए इसने जो क्लोजिंग कर दी वो मेरी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी की कैंडल के अंदर ही कर दी। ये पढ़ने में और समझने में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा बट जितना हो सकता है ईजी बनाने की कोशिश हम आपके लिए करेंगे, because market है, यहाँ पर अगर आप चाहते हो कि बहुत आसानी से हमको सारी चीजें मिल जाए, बस हमने देखा कुछ छोटा सा सिग्नल मिला, हमने बाय कर लिया, सेल कर दिया। ये सब और कहीं होता होगा, किसी और फील्ड में आप काम करो, आप Nifty, bank Nifty, option, future trade, आप जो भी करते हो without money management, risk management, वहाँ ये सब चलता है। बट प्रोफेशनली जब आप प्राइस को trade करने के लिए आओगे, प्रोफेशनली जब आप प्राइस को रीड करने के लिए आओगे, तो ये सारी मेहनत आपको करनी होगी। शुरू में थोड़ा सा हार्ड लगेगा बट जैसे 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 आप आगे की तरफ बढ़ते चले जाओगे, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार करोगे, सब आसान हो जाता है, सब बिल्कुल ईजी हो जाएगा। हम लोग क्या कर रहे हैं, एक कैंडल से प्राइस को रीड करने की ही तो कोशिश कर रहे हैं। अभी आप ऑप्शन में गए, आपने देखा है कि एक ट्रेंड लाइन ब्रेक हो रही, हमने मार दिया है, दो मिनट तीन मिनट तो वहां पर प्रॉफिट देता है, बाद में फिर से वो रेड होने लगता है। ऑप्शन में लोग बहुत लॉस करते हैं, बहुत बड़ा बड़ा लॉस करते हैं। इस चीज से अवेयर रहिएगा। अगर आपको ऑप्शन की तरफ भी काम करना, ऑप्शन भी trade करने हैं, Price Action में मास्टर बनिए। ऑप्शन छोड़िए, आप दुनिया की किसी भी सेगमेंट को, किसी भी सेगमेंट को आप trade कर लोगे। ओके, सबका अपना अपना एक फिक्स्ड सेगमेंट होगा, सबका अपना अपना फेवरेट, फेवरेट सेगमेंट होता है। जैसे हमें stocks अच्छे लगते हैं तो हम stocks के ऊपर काम करते हैं, लेकिन Price Action हर जगह सेम है। जैसे यहाँ पर देखिए हमने क्या बताया, हम लोग सिंपल सी काम कर रहे हैं, सिंपल सी चीज, कैंडल से कैंडल्स को रीड करने की कोशिश कर रहे हैं एंड कैंडल से कैंडल्स को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अब ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी के नीचे प्राइस ने क्लोज किया, ऐसा क्या हुआ कि प्राइस ने वापस से एक गैप अप ओपनिंग दे दी और वापस प्राइस मेरा इस रेंज के अंदर ही चला गया। यहाँ पर देखिए तीन दिन तक प्राइस मेरा उसी रेंज के अंदर रहा और फिर से देखिए इसने एक गैप अप ओपनिंग दी और ट्वेंटी फिफ्थ के ऊपर जाकर के प्राइस मेरा ओपन हुआ और फिर से वो नीचे गिर गया। यहाँ देख रहे हैं ट्वेंटी फिफ्थ की कैंडल किस तरह से रिएक्ट कर रही है मार्केट में। उसके बाद में अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ तक लिए थर्ड ऑफ फरवरी तक। अगेन थर्ड ऑफ फरवरी के बाद में जब जैसे ही प्राइस ने एक फेल्ड ब्रेकआउट अप साइड की तरफ दिया, इसके अंदर देखिए मूवमेंट आने शुरू हो गए।
एक अभी लास्ट हमने वीडियो अपलोड किया है जहां पर दो ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज के ऊपर डिस्कशन हमने किया है, उसमें एक फील्ड ब्रेकआउट भी है, उसको देखिएगा, बहुत हेल्प मिलेगी आपको। प्राइस ने देखिए एक फील्ड ब्रेकआउट दिया अपसाइड की तरफ और वापस मेरा प्राइस डाउन साइड की तरफ आया और इसने ट्वेंटी एट्थ ऑफ जनवरी के नीचे आकर के क्लोजिंग कर दी। इस लाइन को डिलीट कर दिया। वापस देखिए प्राइस मेरा ऊपर की दिशा में चला गया। सेवन्थ ऑफ फरवरी को प्राइस ने क्या किया था, ट्वेंटी एट्थ ऑफ जनवरी का लो ब्रेक कर दिया था और वापस से प्राइस मेरा इस वाली कैंडल के अंदर ही चला गया ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी के अंदर। और जब से इस रेंज के अंदर गया है प्राइस मेरा वहीं पर trade कर रहा है, कोई मूवमेंट इसके ना तो अप साइड की तरफ हमें दिखाई पड़े ना ही डाउन साइड की तरफ में। प्राइस अठारह सौ बासठ रुपए और अठारह सौ इकतालीस रुपए इस रेंज के अंदर ही है। एक्चुअली यहाँ पर जो हमको एक मास्टर कैंडल दिखाई पड़ी है इस पूरी रेंज के अंदर, यहाँ पर प्राइस जैसे ही गिरा है सेवन्थ ऑफ फरवरी के बाद में, एक जो मास्टर कैंडल है मेरी वो है इलेवेंथ ऑफ फरवरी की कैंडल। अभी इलेवेंथ ऑफ फरवरी की candle and twenty fifth of January की कैंडल, ये दोनों ही कैंडल्स की जो रेंजेस हैं और दोनों ही कैंडल का सिग्निफिकेशन है वो सेम है। यहाँ तक क्लियर। यहाँ पर हमने क्या किया कि एक अपनी रेंज डिफाइन की प्राइस को रीड करने की, लेकिन बेसिक चीज क्या है, शुरुआत हम लोगों ने कहाँ से की कि जब इतना बड़ा गैप डाउन मार्केट में है तब हम जब प्राइस को रीड करें, ये भी रीडिंग अब तब कर रहे हैं जब प्राइस में इतना बड़ा गैप डाउन है। अब देखिए जब प्राइस में इतना बड़ा गैप डाउन है वहां पर भी जो मेरा ये सिग्निफिकेशन है उतना ही काम कर रहा है जितना कि नॉर्मल मार्केट के अंदर काम किया था। अब देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हमको क्या मिल गया, प्राइस ने अठारह सौ पैंसठ के ऊपर जाकर के एक भी क्लोजिंग नहीं की है, एक गैप अप ओपनिंग हुई, वापस प्राइस नीचे आ गया, नीचे की तरफ क्लोजिंग, यहाँ पर ओपनिंग, नीचे की तरफ क्लोजिंग, यानी कि अप साइड में प्राइस मेरा नहीं निकल रहा है। और आज मार्केट ने क्या किया, अठारह सौ इकतालीस का लो ब्रेक किया है। चलने दीजिए इसको, अभी मार्केट जहां भी जा रही इस वक्त हम बेशक लॉस में नहीं है, तिहत्तर रुपए के प्रॉफिट में है, जान दीजिए ऊपर। अगर हमारी एनालिसिस आज के दिन सही है तो मेरा स्टॉप लॉस नहीं जाएगा। लोअर टाइम फ्रेम पर आइए, फाइव मिनट में आ गए हम लोग। ये मेरी रेंज है अठारह सौ इकतालीस रुपए की। प्राइस ने जब यहाँ पर अपनी एक रेंज दिखाई थी डाउन साइड की तरफ निकलते हुए, हमें यहाँ पर एंट्री लेनी। एक्चुअली जो हमको एंट्री मिली है अपनी वो अठारह सौ उनतालीस रुपये बीस पैसे पर अपनी एंट्री हमने यहाँ पर रखी, अठारह सौ उनतालीस रुपये बीस पैसे यहाँ पर हमने अपनी एंट्री ली, बिकॉज वो तो हायर टाइम फ्रेम की रेंज है। प्राइस ने थोड़ा एक्टिविटी की, नीचे की तरफ गिरा, जब गिर रहा है तब हमने यहाँ से अपनी एंट्री ले ली। तो अठारह सौ उनतालीस रुपये बीस पैसे ये मेरा एंट्री का पॉइंट है। एंड स्टॉप लॉस हमने जो यहाँ पर अपना लगाया हुआ है ये मेरा कहीं इस पॉइंट पर स्टॉप लॉस कंसिडर किया है। ऑर्डर बुक देख लेते हैं एक बार। सो ऑर्डर बुक में अठारह सौ छियालीस रुपये तीस, अठारह सौ छियालीस रुपये तीस पैसे ये अपना स्टॉप लॉस है। ओके, अठारह सौ छियालीस तीस, ओके सही पॉइंट है, अठारह सौ छियालीस रुपये तीस पैसे एग्जैक्टली ही रेंज है हमारी। यहाँ पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगा रखा है। अभी लोअर टाइम फ्रेम पर भी आप एक चीज़ देखने की कोशिश कीजिए कि यहाँ पर प्राइस अपने लोस को ब्रेक कर रहा है। नाइन फिफ्टीन की कैंडल ने देखिए, नाइन फिफ्टीन की कैंडल के बाद में यहाँ से हाइज नहीं ब्रेक हुए हैं, प्राइस अपने लोस को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। इस कैंडल का भी प्राइस ने लो ब्रेक किया और अगेन ये जो बड़ी वाली हमारी ब्लैक कैंडल है इसने भी हमारे लोस को ब्रेक किया, मतलब हाइज मेरे छोटे छोटे पॉइंट्स है, जब आप इनको देखोगे तो आदत बनेगी, जब आदत बन जाएगी आपकी तो परफेक्शन आता चला जाएगा, आप डे बाय डे इसके अंदर परफेक्ट होते चले जाओगे। ओके चलिए, सो ओवरऑल अपनी एनालिसिस ये है एंड एंड टारगेट जो हम इसके अंदर अपने लगाएंगे वो अठारह सौ दस रुपये का मेरा टारगेट होगा आज के लिए। अगर प्राइस यहाँ से और भी नीचे की तरफ जाएगा तो देखें, कोशिश करेंगे, बट <laughs> उम्मीद नहीं कि और भी नीचे जाएगा।
तो जितनी भी क्वांटिटीज होंगी यहाँ पर अपने प्राइस एक्शंस को देखते हुए हम अठारह सौ दस रुपये पर अपने प्रॉफिट्स को बुक करने की कोशिश करेंगे। ओके, हमने यहाँ पर क्या, कौन सी चीज़ देखी, कितनी बड़ी एक्टिविटी हो, हमें प्राइस को अपने लेवल पर अपनी रेंज पर चाहिए। इतने सारे stocks में से एस्कॉर्ट हमको हमारी लेवल पर मिला, हमारी रेंज पर मिला, जिस वजह से हम इसको trade कर रहे हैं। तो इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है एट हंड्रेड रुपीज़ हम लगभग इसके अंदर प्रॉफिट में है। एंड कोई बड़ा मूव होता है तो इन्फॉर्म करते हैं आपको। प्राइस के मूवमेंट्स बहुत अच्छे हो रहे हैं एंड जो एनालिसिस थी हमारी उस एनालिसिस के अकॉर्डिंग प्राइस देखिए हमारी एंट्री पर दो बार आया है, बट मॉर्निंग से जब से हमने एंट्री ली है उसके बाद से प्राइस हमारा हमारे स्टॉप लॉस तक नहीं गया है, उसी रेंज से बार बार नीचे की दिशा तक पलट रहा है। एंड प्राइस के जो मूवमेंट्स हैं वो स्विंग्स को ब्रेक करते हुए हमें अभी इस वक्त नजर आ रहे हैं। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है फोर थाउजेंड प्लस के आसपास का प्रॉफिट है, फोर थाउजेंड का प्रॉफिट हमारा चल रहा है। एंड फाइव थाउजेंड इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। सो, ठीक ठाक ही मूवमेंट हमको इस वक्त के दिखाई पड़ रहा है, फोर थाउजेंड एट हंड्रेड का प्रॉफिट चल रहा है हमारा। एंड जब यहाँ पर आप एक्सिस बैंक है, एक बार हम लोग ऑटो सेक्टर को ओपन करते हैं। अभी निफ्टी ऑटो के अंदर देखिए ये कुछ सपोर्ट पॉइंट्स हैं। प्राइस ने गैप डाउन किया है, ऑटो सेक्टर भी हमारा गिरा है, ऐसा नहीं है, ये भी गिरा है, बट यहाँ पर देखिए कुछ ये सपोर्ट पॉइंट्स हैं जो कि हमने हायर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग इनको ड्रॉ किया था एंड अभी भी हमारे वो सपोर्ट्स वैलिड हैं। सो इन्हीं रेंजेस पर आकर के प्राइस ने क्या किया, अपने स्विंग्स को ब्रेक किया है और ये वाली जो स्विंग है प्राइस ने एग्जैक्ट उसी रेंज पर अपना रेजिस्टेंस लिया है आज के दिन का। एंड प्राइस मेरा अभी भी कंटिन्यू उसी रेंज से नीचे की दिशा तक गिर रहा है। एंड अब जो ऑटो सेक्टर का मेरा सपोर्ट पॉइंट है वो अठारह दस हज़ार आठ सौ पंद्रह से लेकर के दस हज़ार आठ सौ नौ के बीच तक है। प्राइस अगर इस रेंज को टच करता है, अगर टच करता है तो बहुत अच्छी रिस्पेक्ट हमको एस्कॉर्ट करता हुआ दिखाई पड़ेगा और यहाँ पर एक ठीक ठाक प्रॉफिट हमको होता हुआ नजर आएगा। ओके, सो कंटिन्यू करते हैं अपना ये trade. सो Traders, एस्कॉर्ट ने हमारा पूरा का पूरा टारगेट अचीव किया एंड इस वक्त हमको अठारह सौ दस रुपए के आसपास मेरा टारगेट था एंड इस वक्त का जो प्राइस चला अठारह सौ एक रुपए का चला है, यानी दस रुपए और हमको एक्स्ट्रा मिल रहा है यहाँ पर। एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ और फिफ्टीन थाउजेंड का चल रहा है। सो, एक अच्छा मूवमेंट और एक बेहतरीन मूव हमको मिला है जो कि मॉर्निंग में हम लोग डिस्कशन कर रहे थे कि सही लेवल पर अगर आपको एक अच्छा सा स्टॉक मिल जाता है तो इतनी ज़्यादा गैप डाउन मार्केट में भी आप trade कर सकते हो, बट ऐसे stocks ढूंढना थोड़ा सा इसमें आपको मेहनत लगेगी और समय देना पड़ेगा। सो मूवमेंट काफ़ी अच्छे हो रहे हैं एंड अब हम यहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करेंगे बिकॉज अठारह सौ रुपये का एक नेचुरल सपोर्ट पॉइंट है जहाँ पर प्राइस हमारा आ चुका है। सो, यहाँ पर अब मे भी चांस है कि प्राइस मेरा कंसोलिडेट करे। इस स्टॉक को trade करने से पहले हमने अपने TELEGRAM CHANNEL पर, जो हमारा प्राइवेट TELEGRAM CHANNEL है, उसमें मॉर्निंग में ही अपडेट कर दिया था और ठीक ठाक मूवमेंट उसके बाद आए हैं इसके अंदर। सो कैंसिल करते हैं यहाँ से इसको, स्टॉप लॉस ऑर्डर हमने कैंसिल कर दिया है एंड अब ज़रूरत है हमें एक टारगेट ऑर्डर्स की। तो टारगेट हम इसके अंदर अठारह सौ दो रुपये प्राइस चला है, अठारह सौ से टच होकर के प्राइस ऊपर आ गया है। वॉल्यूम्स भी ठीक ठाक ही आई हैं एंड ये वाली जो अपनी volume है बारह पैंतालीस की पूरे दिन की volume से सबसे ज़्यादा volume थी यहाँ पर। कोई हड़बड़ी नहीं देखिए। जब भी आपको एंट्री लेनी हो, बाहर निकलना हो, स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाना हो, कोई भी ऐसा डिसीजन जिससे कि आपके फाइनेंशियल पोर्टफोलियो के ऊपर असर पड़ता है ना, उसमें कभी भी जल्दबाजी मत कीजिए। दो रुपये चार रुपये लॉस होगा, बेयर करने की कोशिश कीजिए, बट जितना आपका मन शांत रहेगा उतनी अच्छी तरह से आप डिसीजन ले पाओगे। दो चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, हज़ार, दो हज़ार रुपये अगर यहाँ पर लॉस चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब भी कोई डिसीजन लेने की बारी हो तो इत्मीनान के साथ काम कीजिए, क्योंकि कोई एक दिन का या फिर एक बार का काम नहीं कि आपने एक बार में ले लिया, इसका इफेक्ट आपके आने वाले ट्रेड्स के ऊपर पड़ेगा। तो बहुत शांति के साथ, बहुत इत्मीनान के साथ काम कीजिए। अठारह सौ सात रुपये पचास पैसे चल रहा है प्राइस। ओके, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अठारह सौ तीन पचास, सो अठारह सौ तीन पचास स्क्वायर ऑफ एन एस सी, अठारह सौ तीन पचास, तेरह हज़ार, अठारह सौ पाँच, अठारह सौ चार पचास, अठारह सौ तीन पचास, अठारह सौ तीन चालीस। लीजिए स्क्वायर ऑफ करते हैं। अठारह सौ तीन पचास पर देखिए क्वान्टिटीज़ निकलनी शुरू हो गई। Order confirm, 83 quantities, 83 quantities, सारी की सारी क्वांटिटीज़ हमारी निकल गई हैं। एंड जितनी भी क्वांटिटीज़ हमारी निकली हैं अठारह सौ तीन पचास पर निकली हैं। एक बार ओके, अठारह सौ तीन रुपये पचास पैसे, वेरी गुड, अठारह सौ तीन पॉइंट पचास। लीजिए जितनी भी क्वांटिटीज़ हैं सारी की सारी हमारी निकल गई अठारह सौ तीन रुपये पचास पैसे पर। एंड ऑर्डर बुक एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अठारह सौ तीन रुपये पचास पैसे पर हमारा ऑर्डर लगा था, सारा का सारा ऑर्डर वहीं पर हमारा एग्जीक्यूट हुआ है, तो एग्जीक्यूशन का प्राइस था। और जी मेरा स्टॉप लॉस ऑर्डर है अठारह सौ छियालीस रुपये तीस पैसे का मेरा स्टॉप लॉस ऑर्डर था। जितनी भी क्वांटिटीज़ हैं सारी की सारी निकल चुकी हैं। एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है चौदह हज़ार दो सौ तिहत्तर रुपये का प्रॉफिट हमने बुक किया, जो कि एक डिसेंट सा प्रॉफिट है अपने इंटरडे trade के अकॉर्डिंग। सो आज के ट्रेडिंग सेशन हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। एंड आई होप कि आज के ट्रेडिंग सेशन से आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा। एंड जो हमको टारगेट आज का मिला है वो एक स्ट्रेस्ड टारगेट है। 1810 पर हमें बुक करना था, सात रुपये या फिर छः रुपये हमें प्रॉफिट भी मिले हैं। सो तीन रुपये सत्तर पैसे के आसपास हमने यहाँ पर प्रॉफिट्स बुक किए। तो एक बेहतरीन मूवमेंट और एक बेहतरीन एग्जांपल था कि किस तरह से हम लोग गैप अप और गैप डाउन मार्केट में trade करेंगे। एक सही रेंज का, एक सही लेवल का हमेशा वेट कीजिएगा। एंड जिस तरह से हम लोग एनालाइज कर रहे थे, ये हिंडाल्को का चार्ट है। एंड निफ्टी ऑटो एक बार ओपन कर लेते हैं। देखिए निफ्टी ऑटो में अपने जो रेंज है, अपने लेवल्स हैं, इन्होंने किस तरह से रिएक्ट किया है। प्राइस एक रेंज से गिर के सेकंड रेंज पर एंड यहाँ से कंफर्मेशन के बाद में सेकंड रेंज था। इसी तरह से हमको हमारे सेक्टर की एनालिसिस के अकॉर्डिंग भी यहाँ से कंफर्मेशंस मिली एंड stocks के अंदर तो था ही, एंड जहाँ पर हम लोग निकले भी प्राइस उसके भी नीचे की दिशा में चल रहा है। सो, रुके होते तो थोड़ा बहुत और प्रॉफिट होता है। फिलहाल जितना भी हम लेकर के खुश हैं। TELEGRAM CHANNEL आप मेरा ज्वाइन कर सकते हो। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम trade कर रहे हैं बट हम उसको यूट्यूब पर अपलोड नहीं कर पाते हैं, या फिर बिजी होने की वजह से यूट्यूब पर हम ऑनलाइन नहीं आ पाते हैं। तो टेलीग्राम पर जितनी भी एक्टिविटी हमारी, वहाँ से आपको कुछ stocks देने होते हैं, जिस भी stocks के अंदर हमने trade किया उसकी मार्किंग्स, उसका प्रॉफिट किया है, लॉस किया, सब कुछ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। तो आप TELEGRAM CHANNEL मेरा ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
So video अगर अच्छा लगा तो चैनल को Subscribe कीजिएगा, लाइक कीजिएगा एंड अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। कोई अच्छे से stocks मिलेंगे तो आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर हमको आपके साथ शेयर करेंगे। So thank you and we will meet again.